नमस्कार आज जिन युवा साथियों को नियुक्ति पत्र मिल रहे हैं उनके लिए भी यह एक यादगार दीन है लेकिन साथ साथ देश के लिए भी यह बहुत अइतिहासिक दिवस है 1947 में आज के ही दिन यान तो यह बैंक कर्मचारी ही थे जिनोंने जादा से जादा रण देकर MSME सेक्टर को बचाने में मदद की और डेड़ करोड से जादा उद्वियों का जिसका रोजगार जाने की संभावना थी उच्छोटे छोटे उद्यागों को बचा करके डेड़ करोड से जादा लोगों का रोजगार भी बचाया जब सरकार ने किसानों के बैंक खाते में सीधे पैसे भेजनेर के लिए प्रधान मंत्री किसान सम्मान निदी योजना शुरू की तो ये बैंक करमी ही है जिनों ने इस योजना को टेकनोलोजी की मदद से सफल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी जब सरकार ने रहड़ी पट्री और ठेले वालों के लिए जो फुटपांत पर बैठ करके अपने माल बेचते हैं छोटी सी लौरी लेकर के माल बेचते हैं उनके लिए एक स्वनी दियोजना सुडूगी तो ये हमारे बैंक करमी ही है जो अपने गरीब भाई बहनों के लिए इतनी महनत कर और कुछ बैंक ब्रांच ने तो ऐसे लोगों को ढून ढून करके बुला बुला करके उनका हाथ पकड़ करके इन रेडी पट्री वालों को लोगों देने के लिए काम किया है आज हमारे बैंक करमियों की महनत की वज़े से ही पचास लाज से जादा रेडी पट्री ठेले वालों के उनको बैंक से मदद मिल पाई है मैं हर बैंक कर्बचारी की सरहाना करता हूँ उनका अभिननन करता हूँ और आप लोग भी अब जब बैंकिंग सेक्टर में जुड रहे हैं तो एक नई उर्जा जुड़ेगी नय विश्वात जुड़ेगा समाज के लिए कुछ करने के एक नई भावना प्यादा होगी पुराने लोगों जो परिश्व कर रहे हैं उसमें आपका परिश्व जुड जाएगा और मुझे पक्का भिस्वात है कि हम बैंकिंग सेक्टर के मात्यम से गरीब से गरीब तक के को मदबूत बनाना चाहते हैं उसमें आप लोग आज ये नियूक्ति पत्र के साथ ही संकल पत्र लेकर जाएंगे साथियों जब सही नियत से फैसले लिये जाते हैं सही नीती बनाई जाती है तो उसके परणाम भी अधूत होते हैं अभुत्पुर्व होते हैं इसका प्रमाण एक प्रमाण अभी कुछी दिन पहले देश ने देखा है नीती आयोक की रिपोर्ट में आया है कि सिर्फ पाँच साल के भीतर ही भारत में साड़े तेरा करोड भारतिय गरीबी रेखा से उपर आ गए हैं भारत की इस सफलता में सरकारी कर्मचारियों की भी मेहनत रही है गरीबों को पक्का घर देनी की योजना हो गरीबों के लिए सावचालाय बनाने की योजना हो गरीबों के घर में बिजली कनेक्शन देने की योजना हो ऐसी अनेकों योजनाओं को हमारे सरकारी कमचारी ही गाउं गाउं गर गर जन सामान्य तक लेकर गए जब ये योजनाओं गरीब तक पहुँची तो गरीबों का मनोबल भी बहुत बड़ा विश्वास पादा हुआ ये सफलता इस बात की पती है कि हम मिलकर भारत से गरीबी दूर करने के प्रयास बढ़ाएं तो भारत से गरीबी पूरी तरह से दूर हो सकती है और इसमें निश्चित तोर पर देश के हर सरकारी करमचारी की बहुत बड़ी भूमी का है गरीब कल्याण की जो भी योजना है आपको खुद भी उनके प्रती जागरत रहना है और जनता को भी उसे जोड़ना है साथियों भारत में कम होती गरीबी का एक और पक्ष है कम होती गरीबी के बीच देश में नियो मिडल कास का लगातार विस्तार हो रहा है इससे रोजगार के नए आउसर बन रहे भारत में बढ़ते नियो मिडल कास की अपनी डिमांड से है अपनी अकांशा है इस डिमांड की पुर्ती के लिए आज देश में बड़े पैमाने पर मैनुफेक्टरिंग हो रही है आज जब हमारी फैक्टरियां हमारे उद्ध्यो रिकॉर्ड उत्पादन करते हैं तो उसका लाब भी सबसे अधीग हमारे युवाओं को होता है आज कल आप देखिए आए दिन किसी नए रिकॉर्ड की चर्चा होती है नए एच्यूमेंट की चर्चा होती है भारत से रिकॉर्ड मुबाइल फोन एक्सपोर्ड हो रहे है भारत में इस साल के पहले छे महिने में जितनी कारों की विक्री हुई है वो भी उत्सा बढ़ाने वाली है इलेक्ट्रिक विकल्स की भी भारत में रिकॉर्ड विक्री हो रही है ये सब देश में रोजगार बढ़ा रहे है रोजगार के अवसर बढ़ा रहे है साथियों भारत के टैलेंट पर आज पूरी दुनिया की नजर है दुनिया में अनेक विक्सित अर्थ वबस्ताओं में लोगों की उम्र तेजी से बढ़ रही है सीनियर सिटिजन से दुनिया के कई देश विपूल संख्या से भरे हुई है युवाद पीडियों के हाँ कम होती जा रही है काम करने वाली आबादी घट रही है इसलिए ये समय भारत के युवाओं के लिए बहुत महनत करने का है अपनी स्कील अपनी क्षमताओं को बढ़ाने का है हमने यह देखा है कि भारत के आईटी टेलेंट की डॉक्टरों की नर्सों की और हमारे गल्प कंट्रीज में तो कंस्रक्शन की दुनिया में काम करने वाले हमारे साथियों की कितनी ढिवाण रही है भारतिय टेलेंट की इज्जत हर देश में हर सेक्टर में लगातार बढ़ रही है इसलिए पिछले नव वर्षों में सरकार का बहुत बड़ा फोकस स्किल डेवलप्मेंट पर रहा है पी एम कौशल विकास योजना के तहत लगबग देड़ करोड युवाओं को ट्रेनिंग दी जा चुकी है सरकार 30, 30 स्कील इंडिया इंटरनेस्टरल सेंटर भी सापित कर रही है ताकि हमारी वाँ ग्लोबल आपर्चुनिटी के लिए तयार हो सके आज़ देश भर में नए मिडिकल कॉलेज नई आईटी आईज नई आईईटी टेक्निकल इंस्टिटूट्स बनाने का भी अभ्यान जोरों पर चल रहा है 2014 तक हमारे देश में करीब 380 मेडिकल कॉलेज ही थे पिछले नव वर्सों में ये संख्या 700 से अधिक हो चुकी है इसी प्रकार नर्सिंग कॉलेजों में भी बहुत बड़ी बढ़ोत्री हुई है ग्लोबल डिमांड को पूरा करने वाली स्किल्स भारत के युवाओं के लिए लाखों नए अवसर बनाने जा रही है साथियों आप सभी एक बहुती पॉजिटिव माहोल में सरकारी सिवा में आ रहे हैं अब आप पर भी देश की इस पॉजिटिव सोच को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी है आप सभी को अपनी आकांच्छाओं को भी विस्तार देने का प्रयास करना चाहिए नए जिम्मेदारियों से जुडने के बाद भी आप सीखने और सिल्फ डेवलप्मेंट की प्रक्रिया को जारी रखे आपकी मदद के लिए सरकार ने आउन लाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म आई गौड कर्मयोगी तयार किया है मेरा आप सबसे आगर हैं कि इस सुविधा का जादा से जादा लाब उठाने का प्रयास करें एक बार फिर मैं आपको आपके परिवार के लोगों को इस नई जिम्मेवारी के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ और इस नई जिम्मेवारी एक आरंब बिंदु है आप भी जिन्दगी की अनेक नई उचाईयों को प्राप्त करें आपके मद्यम से जहां भी आपको सेवा करने का मोका मिले देश का हर नागरी अपने सपनों को पूरा करने के लिए आपके कारण बहुत नई ताकत को प्राप्त करें आप अपने हर सपनों को पूरा करें संकल्प को पूरा करें इस जिम्मेवारी को बख़ुभी निभाएं इसके लिए मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत सुपकामनाय हैं बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत बहुति झाल झाल यार झाल में लिए